कैसे हैं चात्रा मेरा नाम है पटिल हीरल फ्रम अश्वाइक विद्यल आगे हमने गुजरती विशाय में यूनिट 194 तक की पढ़ाई की थी अब हम उसके आगे की यूनिट की पढ़ाई की करेंगे तो चले पढ़ते हैं यूनिट 195 यहां तीर नी विशामा वाच्वाथी बनता सब्द लखो यहां make the proper word using given letter यहां आपको proper word बनाना है किसका उप्योग करके तो यहां जो सब्द है उसका उप्योग करके आपको सब्द बनाना है यहां तीर यह जो तीर है वो आपको देखना है तीर किस और से किस और जा रहा है उसके अधर पर आपको सब्द बनाना है जैसे कि तीर यहां से गोल की और से यहां बहर जा रहा है तो पा छू गोल वाला सब्द पहला एगा जो सरकल में है वो सब्द आएगा पा छोने हसे वाडू चु अने बिंदु पाँ चु पाँ बचि पाँ डू पाँ ने कानो पाँ डाने हासे वाड़ो डू अनुस्वार डू पाँ डू इस प्रकार आपको लिखना है कौन से सब्दों जो पहले सरकल में है वो तीर की दिशा को देखके आपको सब्दे लिखना है अगर तीर उपर से नीचे आया होता इस प्रकार तो आपको सब्से पहले ये सब्द बात में ये सब्द लिखना होता पहले सब्द तीर पर से लेकर डर तक आया है तो पहले ये सरकल से लेकर बहार तक गया है इसलिए वो सब्द पहले आएगा फिर इस और भी इस प्रकार ही तीर है तो उसी अनुसार आहाम लिखेंगे सब्दा आएगा समझ में चत्रा अब हम unit 196 देखेंगे सर का सब्दा माचो अने लिती डोरी ने जोड़ो यहां same word है उसको आपको जोड़ना है हम आगे भी उसकी पढ़ाई करके आए हैं तो उसे पढ़कर हम जोड़ेंगे जोड़ेंगे उसके सब्दा क्या जो same word है उसके साथ शीहां साने हस्वाई सीहां बने एक मत्रा भेशा बने एक मत्रा भेशा बने एक मत्रा भेशा अंगूठो तो उसके साथ उसे जोड़ेंगे अने कानो अनुश्वार आंग अनने हसे वाड़ूडूँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ यहां कुछ sentence दिये गए हैं उसको आपको पढ़ना है और लिखना है हने अनुष्वार हन्सा हने अनुष्वार हन्शा हन्सा रामे छे हन्सा रामे छे चने अनुष्वार चम्पान फरे छे चने अनुष्वार चम्पान फरे छे चने अनुष्वार चन्दा चन्दा वाने छे सने अनुष्वार संकर शंक वागाडे छे सने अनुष्वार संकर शंक वागाडे छे बने अनुष्वार बन्सर अनुष्वार बन्सर अनुष्वार अनुष्वार गंट वागाडे छे समझ माया अब हम पढ़ेंगे यूनिट वान नाइन्टी एट चित्रो औरखो अने नाम कौंश माती स्वोधी ने लगो यहाँ पिचर दिये गए है उस पिचर को आपको पहचान के उसके नाम जो बॉक्स में लिखे हैं उसमें से डून के आपको लिखना है यह किसका चित्रो है उट कहाँ लिखा है इदर तो उसकी आनुसर ही हम लिखेंगे उट उट यह किसका चित्रो है माटलू यहाँ लिखा है हम उसे देख कर लिखना है उस प्रकार आपको छित्रों को पेचान के लिखना है अब है इनिट 199 सब्द त्राण मार माचो ने नाट बुक मा सुन्दर अक्षर लोखो आपको आपकी नाट बुक में उसे अच्छे अक्षर में लिखना है नने अनुश्वार नंगा नंगा बान अनुश्वार भंगा भंगा भंग शने अनुश्वार शंप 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 शनुश्वार चंद चंद पने कनो अनुश्वार पाख चन अनुश्वार चाच चाच पने कनो अनुश्वार पाच पाच दने अनुश्वार दात गनिकानो गा, रने हसी वाड़ डू, अनुस्वार डू, गाडू जनिकानो जा, रने अनुस्वार हसी वाड़ जाडू, जाडू, जाडू खनिकानो खा, रने हसी वाड़ अनुस्वार खारू, खारू, खारू खने कानु खा, टने अनुश्वर खाटू, खाटू, खाटू मने अनुश्वर मंदप, बने अनुश्वर बंदर, बंदर, चनन अनुश्वर चंदन, जने अनुश्वर जंगल, जंगल बनेकानो बार अणने हसे वाडू अनुस्वार गूनू बार अणू बारू गनेकानो गाम अणने हसे वाडू डू अने अनुस्वार गूम गाम अडू गाम डू वाड अहड अडने अनुस्वार हसे वाडू डू वाड़ू वाड़ू ताप अणने हनु अनुष्वार हसी वाड़ूनु ताप अणु टापनु श श लने अनुष्वार अने हसे वाड़ूलू श शालू शसलू मार चने अनुष्वार चू हसे वाड़ूचू मार चू मरचू काप अणुष्वार अने हसे वाड़ूडू काप अणुष्वार अने हसे वाड़ूडू काप अणुष्वार अने अनुष्वार अने हसे वाड़ूडू काप अणुष्वार अने हसे पने अनुष्वार कानु पांद रने अनुष्वार डू अने हसे वाड़ु पांद डू मने अनुष्वार है पांद डू पांद डू पांद डू अनुष्वार डू हता हता है मा कडू यूनिट टू जीरो जीरो पगला मांचो अने नाटबुक मां सुन्दर अक्सरे लखो यहां सेंटेंस दिये गए हैं आपको उसे पढ़कर अच्छे अक्सरों में अपनी नाटबुक में लिखना है अने कानो आ आ रने अनुष्वार हसे वाड़ो डूंगर छे आ डूंगर छे डने अनुष्वार हसे वाड़ो डूंगर पर जने कानो जाड़ छे डूंगर पर जाड़ छे जाड़ पर पने अनुष्वार पपंखने दिर्गै की पंखी छे जाड पर पंकी छे, पंकी कलबल करे छे, आर डुंगर छे, डुंगर पर जाड छे, जाड पर पंकी छे, पंकी कलबल करे छे पहाड पासे जने अनुश्वार जंगल छे जने अनुश्वार जंगल मा एक तड़ाव छे जंगल मा एक तड़ाव छे तड़ाव मा मने अनुश्वार मा तड़ाव मा एक ननिकानो नाव छे तड़ाव मा एक नाव छे चने अनुश्वार चंपक चंपक नाव चलावे छे पहाड पासे जंगल छे, जंगल मां एक तड़ाव छे, तड़ाव मां एक नाव छे, चंपक नाव चलावे छे इस प्रकार आपको सेंटेंस को पढ़के आपनी नौट गुप में लिखना है ठीक है चत्रो? Thank you